एक दफ़ा का जिकर है कि एक जंगल में एक कुट्टा भूख से निढाल खाने की तलाश में घूम रहा था उसने बहुत ढूंडा लेकिन उसे खाने के लिए कुछ भी ना मिला घूमते घूमते वो एक मचली की दुकान पे आ गया वहाँ उसने जमीन पे गिरी हुई एक मचली देखी उसने फोरण से मचली को उठाया और खाने के लिए तेजी से वापिस जंगल जाने लगा जब वो नदी पार करने लगा तो उसने अपना अक्स पानी में देखा और सोचने लगा कि कोई और कुटा नदी में मचली पकड़े खड़ा है उसके दिल में ख्याल आया कि वो उससे भी मचली चीन ले लेकिन जैसे ही उसने मचली चीनने के लिए मूँ खोला तो उसकी अपनी मचली भी नदी में गिर गई फिर इसे ख्याल आया कि वो कोई और कुटा नहीं बलकि इसका अपना अक्स था और वो दूसरे कुटे से मचली चीनने की कोशिश में अपनी मचली से भी हाथ दो बैठा तो इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि जो चीज़ें हमारे पास हैं हमें उस पे खुश होना चाहिए और दूसरी चीज़ों की लालच नहीं करनी चाहिए क्यूंके लालच बुरी बला है